Oh my God, bed उल्टा, चेयर उल्टा, फ्रिज भी उल्टा, वॉशिंग मशीन उल्टा। दोस्तों यहाँ तो सब कुछ उल्टा ही उल्टा है। हे फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का साउथ अफ्रीका के hartbeespoort एरिया में स्थित upside down house में। एक ऐसा घर जहां सब कुछ उल्टा पुल्टा है। Hello and welcome to Travel Mani, your own YouTube channel. Friends, इस हाउस की लोकेशन hartbeespoort एरिया में हार्टबीसोक रोड पे है, जो जोहान्सबर्ग से सत्तर किलोमीटर दूर है। वहीं प्रिटोरिया से इसकी डिस्टेंस लगभग चालीस किलोमीटर है। तो अभी मैं इस जगह पे जा रहा हूँ साउथ अफ्रीका के मिडरैंड सिटी से, और रास्ते में यह कितना खूबसूरत मस्जिद दिख रहा है। दोस्तों वीकेंड स्टार्ट हो रहा है, तो अगर आप वीकेंड पे कहीं घूमने का प्लान कर रहे हैं तो, और अगर आप साउथ अफ्रीका में हैं, जोहान्सबर्ग में हैं, तो आप इस जगह पे जा सकते हैं। ये काफ़ी अमेजिंग जगह है, एक नया व्यू आपको मिलेगा, एक नई लोकेशन देखने को मिलेगी। रास्ते में आपको मार्केट भी दिखता है जहां से आप हैंडक्राफ्ट सामान भी ले सकते हैं। रास्ते में बेहद खूबसूरत नज़ारे हैं जिनका आप आनंद लेते हुए इस जगह पर पहुंच सकते हैं। खूबसूरत हसीन वादियों से होते हुए हम अभी पहुंच चुके हैं upside down house पे। रोड के किनारे ही काफ़ी बड़ी पार्किंग है जहां पे आप अपनी गाड़ी पार्क कर सकते हैं। दोस्तों अगर Entry Fee की बात करें तो यह हंड्रेड रुपीज़ पर पर्सन है। फॉर चाइल्ड एंड जो अस्सी साल से ऊपर के ओल्ड पीपल हैं उनके लिए Entry Fee है। पेमेंट आप कैश और कार्ड दोनों से कर सकते हैं।
टिकट लेने के बाद हम फूड कोर्ट के थ्रू अपने डेस्टिनेशन की तरफ जा रहे हैं और दूर से यह जगह काफी खूबसूरत नजर आ रहा है। ऊंची पहाड़ियों के बीच एक छोटा सा घर जो दूर से देखने पर अलग ही नजर आता है। तो चलिए नजदीक से देखते हैं इस घर को। दोस्तों नजदीक पहुंचने पर यह घर उल्टा नजर आता है। उल्टा नजर क्या आता है, उल्टा है। अगर इस घर का आर्किटेक्चर देखा जाए तो ये तिकोना, जो इसका बेस है तिकोना है, उसके ऊपर एक घर बनाया गया है। वीकेंड्स पर यहाँ काफ़ी भीड़ भाड़ होता है। बाहर से एक्सप्लोर करने के बाद दोस्तों अब चलते हैं अंदर से देखते हैं अंदर से घर कैसा दिखता है। घर के अंदर घुसते ही ये उल्टा सोफा नजर आता है। उसके बाद जैसे जैसे घर में घुसते हैं यहाँ सब कुछ उल्टा ही नजर आता है। बेसिकली यहाँ सब कुछ उल्टा रखा गया है।
बेहद छोटा सा घर है, दो बेडरूम का, जिसमें सारा फर्नीचर उल्टा चिपका रखा गया है। इवन टॉयलेट भी उल्टा ही है। अगर आप बात करें किचन का, तो किचन के जितने भी इक्विपमेंट्स होते हैं लाइक माइक्रो ओवन, सब कुछ उल्टा ही है। बाथरूम की बात करें तो बाथरूम में भी सब कुछ उल्टा है, टॉयलेट एंड अगर वॉशिंग मशीन की बात करें वो भी उल्टा है, सोफा उल्टा है, बेड उल्टा है, सब कुछ उल्टा है। इवन जो फ्लावर पॉट्स हैं वो सब भी उल्टे हैं। तो दोस्तों अब इस घर का टूर ख़त्म होता है और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और अगर आपको और इस तरीके की चीज़ें देखने का मन हो तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। और अगर आप साउथ अफ्रीका से रिलेटेड और वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे प्लेलिस्ट में जाके इसको देख सकते हैं। Thank you, thank you.